सबसे पहले लाइक जरूर कर लीजिएगा। यहाँ पर आप लोग देख लीजिए इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2023 परीक्षा के लिए, यानी जो आपका एनुअल एग्जाम जो है होने वाला है केमिस्ट्री का, ये आपका 3 फरवरी का केमिस्ट्री की परीक्षा होने जा रही है। बिहार बोर्ड से जितने बच्चे हैं उनका एग्जाम 3 फरवरी का एग्जाम होने वाला है और इसके लिए जो है क्वेश्चन पेपर है। और अगर आप किसी अदर बोर्ड के भी स्टूडेंट देख रहे हैं तो उनके लिए भी खास है, क्योंकि है ना एनसीईआरटी बेस्ड, एनसीईआरटी बेस्ड ही आपका जो है सभी बोर्ड का क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसलिए सभी स्टूडेंट देख सकते हो, ठीक है। और जैसा कि आप सभी छात्र को पता है कि आपका पूर्णांक जो है ये आपका 70 मार्क्स है और टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 96 रहेगा, जिसमें से आपका 70 ऑब्जेक्टिव रहेगा और बाकी आपका सेक्शन बी रहेगा, यानी आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चन रहने वाला है। तो जल्दी से जल्दी सभी बच्चे लाइव जुड़ जाइए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। और हाँ, जो जो स्टूडेंट इस वीडियो को बाद में देखिएगा जरूर पूरा वीडियो वॉच जरूर कर लीजिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि आखिर आप लोगों का जो तैयारी का लेवल है वो कितना है। ये कुछ बेसिक सा इंफॉर्मेशन है। और हाँ, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको एग्जाम में दो सेक्शन देखने के लिए मिलेगा, एक आपका सेक्शन ए रहेगा, दूसरा आपका सेक्शन बी देखने के लिए मिलेगा। तो आज का जो वायरल क्वेश्चन है ये आपको देखना अति आवश्यक है, क्योंकि आपका न्यू पैटर्न जो है, हाँ ना, आपका पैटर्न पूरी तरह से बदल चुका है। जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पर सबसे पहले देख लीजिए प्रश्न के 1 से 70 तक आपका प्रत्येक प्रश्न के साथ 4 विकल्प दिए गए, जिनमें से कोई एक सही है और इसका आंसर आपको ओएमआर सीट पर आपको चिन्हित करना और किन्हीं 35 प्रश्न का आपको जवाब देना है। अभी फिलहाल जो आप लोग 35 क्वेश्चन का आप लोग जवाब दोगे वो आपका चैट सेक्शन हो या कमेंट सेक्शन, अभी तो फिलहाल आपके पास एग्जाम में बैठोगे तभी तो ओएमआर सीट मिलेगा ना। और आपको एग्जाम में कब बैठने वाले हो तब बोलोगे सर 3 फरवरी का आपका एग्जाम होने वाला है ना। तो फिलहाल आपका जो ओएमआर सीट है, आपका एग्जाम 3 फरवरी में आप बैठोगे तो वहां पर तो मिल ही जाएगा ओएमआर सीट, है ना। फिलहाल आपका ओएमआर सीट जो है आपका चैट सेक्शन है और कमेंट सेक्शन है, तो एक एक क्वेश्चन याद कर लीजिएगा, आपके परीक्षा में एक भी क्वेश्चन जो है छूटने वाला नहीं है, तो एक एक क्वेश्चन याद करना जरूरी है। चलिए पहला प्रश्न देखिए, आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से जल्दी आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। प्रश्न आपके पास स्क्रीन पे आ चुका है, कैल्शियम स्टील और कैल्शियम फॉर्मेट के मिश्रण को गर्म करने पर पूछा जा रहा है क्या बनता है, सीधे परीक्षा में छपेगा क्वेश्चन। जवाब दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। और हम थोड़ा सा ऑप्शन यहाँ पर जो है यहाँ पर लिख देते हैं नन ऑफ these, ठीक है, ऑप्शन डी हमने लिख दिया नन ऑफ these. चलिए जवाब दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। देखिए बात हो रही क्या, प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, प्रश्न पूछा जाए कैल्शियम एसिटेट और कैल्शियम फॉर्मेट के मिश्रण को गर्म करते हैं तो इससे ही बनता है एथेनॉल बनता है, तो ऑप्शन क्या होगा बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। अच्छी तरह से याद रखना, एग्जाम में क्वेश्चन छपेगा। चलिए दूसरा नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है क्या, निम्नलिखित में कौन आपका तृतीय संक्रमण श्रेणी का सदस्य नहीं है। तृतीय संक्रमण श्रेणी का जो सदस्य जो है आपका एजी नहीं होगा, ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, question number three. Question number three पूछा जा रहा है क्या फिनॉल की बात हो रही, एग्जाम में बार बार प्रश्न पूछा जाता है कि फिनॉल जो है उदासीन विलयन के साथ पूछा जाए कैसा रंग देता है, हरा रंग देता है या बैंगनी रंग देता है या लाल रंग देता है या नीला रंग देता है। तो अगर बात किसकी हो रही है, बोलोगे सिर्फ बात तो हो रही है फिनॉल की बात हो रही है। अगर फिनॉल के जैसे बात हो और पूछा जाए उदासीन विलयन के साथ कैसा रंग देता है, तो उदासीन विलयन के साथ आपका ये बैंगनी रंग देगा। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी इसका क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जितने छात्र ऑप्शन बी इसका दे रहे हैं उनका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में फोर पूछा जाए क्या ईथर में ऑक्सीजन परमाणु है।
ईथर में जो ऑक्सीजन परमाणु होता है ये आपका क्या होता है बताओ जरा, अत्यधिक क्रियाशील होगा या तुलनात्मक रूप से अक्रिय हो जाएगा या सक्रिय होगा या विस्थापित योग होगा। आपके पास चार ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है और जितने बच्चे ऑप्शन इसका क्या चूज किया, ऑप्शन सी इसका चूज किया, सक्रिय चूज किया, उनका बिल्कुल सही जवाब आ रहा है। यानी ईथर में जो ऑक्सीजन जो परमाणु जो है ये आपका क्या होता है, एक्टिव होता है, याद रखना ऑप्शन सी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। फाइव नंबर प्रश्न देखिए, आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। जब 413 केल्विन पर जो है एथिल अल्कोहल की जो अधिकता में जो है एथिल हाइड्रोजन सल्फेट को जो है पूछा जाए गर्म करते हैं तब पूछा जाए उत्पाद है, तब पूछा जाए क्या उत्पाद बनेगा, ये प्रश्न बन रहा है। अब आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। आपके पास देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है और जितने बच्चे इसका ऑप्शन सी यानी डाइथिल ईथर चूज किए उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। एग्जाम में सीधे छपेगा ही छपेगा क्वेश्चन, सभी बच्चे ध्यान समझ लीजिए। जब भी पूछा जाए जब 413 केल्विन पर एथिल अल्कोहल की अधिकता में जो है एथिल हाइड्रोजन को अगर सल्फेट को गर्म करते हैं तब उत्पाद आपका क्या बनेगा, डाइथिल ईथर बनेगा। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, एकदम धांसू धुरंधर क्वेश्चन आ चुका है। क्वेश्चन नंबर छह पूछा जा रहा है क्या, सोडियम एथॉक्साइड तथा ब्रोमो जो है पूछा ब्रोमो एथेन जो है क्रिया करके क्या देता है। अगर देखिए बात हो रही है सोडियम एथॉक्साइड तथा ब्रोमो जो एथेन क्रिया करके पूछा जाए क्या देता है, आपके पास देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन है पर दिया जरा, आप आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो यह जो क्रिया करके आपका देगा डाइथिल ईथर देगा, क्या देगा, डाइथिल ईथर। ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही जवाब है। अच्छी तरह से याद रखना डाइथिल ईथर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। सेवन नंबर प्रश्न देखिए बहुत ही धांसू क्वेश्चन है जो आपकी परीक्षा में छपने वाला है। प्रश्न पूछा जाए क्या बनता है जब डाइथिल ईथर को जो है ना एक मोल एच I के साथ जो है गर्म किया जाता है, एक मोल जो है एच I के साथ गर्म करते हैं तो पूछा जाए क्या आपका जो है बनता है, बताओ जरा क्या बनेगा। तो बोलो तब आपका जो एथिल जो है अल्कोहल तथा एथिल जो है आयोडाइड बनेगा। तो ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब है, एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है। ओके चलिए बहुत बढ़िया, एकदम जबरदस्त
गर्म किया जाता है। एक मोल जो है।
चलिए बहुत बढ़िया आप लोगों का जवाब आ रहा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट। एट नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है क्या सी फोर एच टेन ओ द्वारा पूछा कितने जो है समअवयवी जो है पूछा जा रहा है क्या इथर प्रदर्शित करते हैं। देखिए बात किसकी बात हो रही है सी फोर एच टेन ओ की बात हो रही है और इसके द्वारा कितने समअवयवी जो है पूछा जा रहा है इथर जो है प्रदर्शित होते हैं। बताओ जरा तीन प्रदर्शित होंगे या दो इथर प्रदर्शित होते हैं या चार इथर या पांच इथर। चार ऑप्शन आपके पास यहाँ पर दिया जा रहा है और जितने बच्चे ऑप्शन इसका क्या चूज किया, ऑप्शन ए इसका चूज किया तीन इथर, उनका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब दे रहे हो, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। नाइन नंबर प्रश्न देखिए, आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, प्रश्न क्या पूछा है, प्रश्न क्या है, समान जो है अनुसूत्र वाला इथर जो है, समान अनुसूत्र वाला क्या इथर की बात हो रही है जो अल्कोहल से ज्यादा वाष्पी जो है सील होता है, वाष्पीशील होता है, ऐसा होता है क्योंकि, ऐसा क्यों होता है, क्योंकि जो है अल्कोहल में जो है अंतर अणुक जो है हाइड्रोजन बंध होता है, इसलिए ऐसा होता है। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगले क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन नंबर दस देखिए यहाँ पर धांसू क्वेश्चन आ चुका है। प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में किसका जो है जल शोषण जो है तीव्रता से होगा, किसका जल शोषण तीव्रता से होगा बताओ जरा।
आपके पास देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन है पर लगातार एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। तो जल शोषण जो तीव्रता तीव्रता से किसका होता है, C H three O C H three का होता है ना, sorry C H three O H का होता है, किसका, C H three O H का जो जल शोषण शोषण जो होता है ये क्या होता है, तीव्रता से होता है ना। तो ऑप्शन क्या होगा, इस क्वेश्चन का सही जवाब है। और जितने बच्चे ऑप्शन है इसका चूज किए उनका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है, एकदम जबरदस्त धांसू आंसर दो। इसी बात पर है ना, एकदम धांसू जवाब देने के लिए आप लोग लाइक कर लीजिए। और न्यू स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं, फटाफट आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ना नहीं है। और मेहनत करने में खामोशी से आप लोग मेहनत कीजिए कि आपका जो है ना सफलता शोर मचा दे। ग्यारहवां प्रश्न है, निम्न से कौन पूछा जाए कि आप एंटीफ्रीज यानी प्रतिहिम की तरह पूछा जाए कार्य कर सकता है, कार्य कर सकता है, कौन कार्य कर सकता है बताओ जरा। आपके पास चार ऑप्शन दिया गया, ग्लाइकोल होगा या एथिल अल्कोहल होगा या जल होगा या मेथिल अल्कोहल होगा। चार ऑप्शन आपके पास यहाँ पर दिया जा रहा है। तो जितने बच्चे इसका ग्लाइकोल चूज किए उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा सभी बच्चे। जब भी पूछा जाए क्या निम्न में कौन आपका एंटीफ्रीज की तरह कार्य करता है या प्रतिहिम की तरह कार्य कौन करता है, याद रखना ग्लाइकोल करता है। एग्जाम में बार बार जो है प्रश्न पूछा जाता है। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर प्रस्थान कर लेते हैं। ग्यारह नंबर प्रश्न के बाद बारह नंबर प्रश्न देखिए, बात हो रही क्या विक्टर मेयर की बात हो रही, डज not यानी विक्टर मेयर जो है इसका परीक्षण नहीं देता है, परीक्षण जो है नहीं देता है। कौन परीक्षण नहीं देता ये प्रश्न पूछा जा रहा है। तो परीक्षण नहीं देता C H three whole two H three जो है सी ओ एच नहीं देता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जितने छात्र ऑप्शन ए इसका चूज किए उनका बिल्कुल सही और सटीक आंसर दे रहे हो, है ना। गर्दा गर्दा मचा दिए, क्या बात है, ये हुई ना बात। सभी बच्चे का जो है ना लगभग सभी के सभी छात्र का जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा है, एकदम धांसू आंसर दे रहे हो। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन में यहाँ पर तेरह तेरह नंबर प्रश्न है, जब शराब को हवा में, जब शराब को पूछा जाए हवा में खुला रखते हैं तो पूछा जा रहा है यह खड़ी हो जाता है। बात हो रही किसकी, बात हो रही क्या, जब शराब की बात हो रही, जब शराब को क्या किया जाए, जब शराब को जो है हवा में खुला रखते हैं तो यह खड़ी जो है हो जाता है। खड़ी होने का मतलब क्या है बताओ जरा, आ, इसका सही उत्तर क्या होगा, खड़ी हो जाता है। जल्दी जल्दी आंसर लगाओ, वेरी गुड। तो इसका जो पूछा जा रहा है क्या कारण, इसका कारण यही है कि C two H five O H का जो है ऑक्सीकरण C H three C O C double O H में जो होने पर जो है ये आपका क्या हो जाता है, ये आपका खड़ी हो जाता है। यानी जब अगर जो शराब जो होता है, जो पीने वाला शराब की बात हो रही है, अगर इसको हवा में खुला रखेंगे तो ये आपका क्या होगा, खड़ी हो जाता है। तो आंसर किसके साथ जाओगे, ऑप्शन नंबर बी के साथ। जितने बच्चे ऑप्शन का बी चूज किए उनका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर दे रहे हो, एकदम जबरदस्त आंसर दे रहे हो। ओके चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेटवर्क प्रॉब्लम है ना, अच्छा जस्ट मिनट देखने दो, सम हुआ नहीं कि नेटवर्क जो है ना दिक्कत देना शुरू कर देता है ना। चलो प्रश्न देखिए, अब सबको सही से दिख रहा है, एक बार चैट में आप लोग बता दो, यस यस है ना, अब सबको दिख रहा है, अब सबको दिख रहा है, एक बार बता दीजिए तो सभी स्टूडेंट फटाफट।
फटाफट आप लोग बता दो, सबको दिख रहा है, जल्दी से जल्दी। चलिए दिख रहा है, ओके। देखिए बात हो रही क्या, तेरहवें प्रश्न, जब शराब यानी वाइन की बात हो रही है ना, जब शराब को क्या किया जाए हवा में खुला रखते हैं तो यह खड़ी हो जाता है। इसलिए खड़ी हो जाता है क्योंकि C two H five O H का जो है ऑक्सीकरण C H three C O H होने पर यह क्या हो जाता है, खड़ी हो जाता है। क्योंकि खड़ी तब क्यों होता है, इसका मेन रीजन है कि जब हम शराब को क्या करते हैं हवा में खुले रखते हैं तो यह क्या होता है, खड़ी हो जाता है। रीजन क्या है, तो जब रीजन यही है कि आपका C two H five O H का जो ऑक्सीकरण क्या होता है C H three C double O H की भी होने पर यह खड़ी हो जाता है। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी। ठीक है, चलिए बहुत सुंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन में यहाँ पर चौदह चौदह नंबर प्रश्न देखिए, बात हो रही क्या CO2, CO2 की जो क्रिया अगर 400 केल्विन ताप पर जो सोडियम फेनोक्साइड से जो है कराने पर पूछा जाए क्या मिलता है, बताओ जरा क्या मिलता है। आपके पास चार ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है, अब आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। तो जितने बच्चे ऑप्शन का सी चूज के सोडियम जो है सैलिसिलेट चूज की, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। यानी सी टू, सी ओ टू जो है इसकी क्रिया अगर 400 केल्विन ताप पर अगर सोडियम फेनोक्साइड को से जो है कराने पर आपका क्या पूछा जाए मिलता है, तो याद रखना सोडियम जो है सैलिसिलेट मिलता है। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है क्या निम्न यौगिक में पूछा जा रहा है किसे जो है ऑयल ऑफ विंटर ग्रीन कहा जाता है। ऑयल ऑफ पूछा जा रहा है क्या, ऑयल ऑफ विंटर ग्रीन पूछा जाए किसे कहा जाता है, बताइए जरा। आपके पास चार ऑप्शन है पर दिया जा रहा है, तो जितने बच्चे ऑप्शन का क्या चूज कर रहे हो, ऑप्शन क्या दोगे, ऑप्शन बी, ये बिल्कुल सही उत्तर दे रहे हो। फेनिल जो है, फेनिल क्या हुआ, salicylate is right answer for this question होगा। बी वाले बच्चे बिल्कुल राइट आंसर दे रहे हो, बहुत सुंदर। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन में सोलह, सोलह नंबर प्रश्न देखिए, यहाँ पर बात हो रही क्या निम्न यौगिकों में पूछा किस पर जो है इलेक्ट्रॉन जो है स्नेही द्वारा तुरंत आक्रमण होगा। इलेक्ट्रॉन स्नेही द्वारा तुरंत आक्रमण किस पे होता है, फिनॉल पर होता है। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में सत्रह पूछा जाए क्या सी फाइव एच ग्यारह ओ एच द्वारा पूछा कितने प्राथमिक अल्कोहल जो प्रदर्शित किए जाते हैं। अगर बात हो रही किसकी, बात हो रही किसकी, सी फाइव है ना एच ग्यारह ओ एच की बात हो रही है। तो अगर इसके द्वारा पूछा जाए क्या प्राथमिक अल्कोहल जो है प्रदर्शित किए जाते हैं, कितने प्राथमिक अल्कोहल प्रदर्शित किए जाते हैं, तो याद रखना चार जो है प्रदर्शित किए जाते हैं। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में अठारह पूछा जाए क्या अधिकतम संख्या में जो है सक्रिय हाइड्रोजन परमाणु उपस्थित है, लेकिन यह पूछा जाए किसमें उपस्थित है, यह आपका ग्लिसरॉल में उपस्थित है। तो ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही उत्तर है। अच्छी तरह से याद रखना, अधिकतम संख्या में जो आपका सक्रिय जो है हाइड्रोजन परमाणु उपस्थित है, लेकिन किसमें, ग्लिसरॉल में। ओके, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात करें उन्नीस नंबर प्रश्न देखिए, किस गैस का अवशोषण जो है चारकोल के द्वारा जो है सबसे अधिक होता है। किस गैस का अवशोषण की बात हो रही है जो चारकोल के द्वारा सबसे अधिक होता है, सबसे अधिक किसमें होता है बताओ जरा। चार ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है, तो सबसे अधिक जो होता है आपका एन एच थ्री में होता है। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब है N H three. Next question की बात करें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, बीस में प्रश्न पूछा जा रहा है क्या H2 जो है PT जो है सी एल सिक्स का जो आईयूपीएसी नाम पूछा जा रहा है क्या है, आपके पास चार ऑप्शन है पर दिया जा रहा है। अब आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। इसका आईयूपीएसी नाम पूछा जा रहा है क्या होगा बताओ जरा। इसका आईयूपीएसी नाम है हाइड्रोजन जो है हेक्सा जो है क्लोराइडी जो है, है ना, क्लोरो जो है क्या होगा बताओ जरा, क्लोरो आईडी हो जाएगा, यानी ऑप्शन क्या होगा सी, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन में यहाँ पे इक्कीस देखिए बात हो रही क्या, निम्नलिखित में पूछा है कौन अक्रिस्टलीय ठोस, ये एग्जाम में छपेगा प्रश्न, स्टार लगा के रख लीजिए, सीधे छपेगा एग्जाम में क्वेश्चन। अक्रिस्टलीय ठोस पदार्थ पूछा जाए कौन है बताओ जरा, हीरा होगा या आपका ग्रेफाइट होगा या कांच होगा या साधारण नमक होगा। बहुत ही ज्यादा खास क्वेश्चन है, है ना। अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। अक्रिस्टलीय ठोस पदार्थ की बात हो रही है तो अक्रिस्टलीय ठोस पदार्थ जो है ये आपका क्या होगा, कांच हो जाएगा। कांच यानी आपका क्या होगा, glass is right answer for this question होगा, ऑप्शन नंबर सी। ऑप्शन क्या होगा 21 का सही जवाब सी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन में यहाँ पर 22 बाईस में प्रश्न है सोडियम ऑक्साइड, ये सोडियम ऑक्साइड यानी बात किसकी हो रही है, बात हो रही है Na2O की बात हो रही है। इसमें सोडियम की जो कोऑर्डिनेशन संख्या कितनी होती है, तो सोडियम की जो कोऑर्डिनेशन संख्या होती है ये आपका चार होती है, तो जो कि ऑप्शन क्या होगा बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है, चार होती है। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन में ट्वेंटी थ्री, यहां पर बात हो रही क्या किसी विलयन के अगर जो है 200 ग्राम जो है 200 ml में 2 ग्राम NaOH जो घुले तो विलयन की मोलता क्या, सिंपल सा मोलता निकालोगे तो इसका मोलता निकलता है 0.25, आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए फटाफट एकदम जल्दी से जल्दी के क्वेश्चन याद कर लीजिए, समय बहुत कम बच रहा है। यहाँ पर बात हो रही क्या निम्नलिखित में किसका हिमांग अवनमन जो अधिकतर होता है, हिमांग हिमांग जो अवनमन की बात हो रही अधिकतर किसका होता है, अधिकतर किसका होता है K two S O potassium sulphate का होता है, तो ऑप्शन क्या होगा ऑप्शन ए। अलग क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन में यहाँ पर देखिए पच्चीस है, छियानवे पांच सौ कुलाम जो है विद्युत जो है सी यू एस ओ फोर के जो है विलयन से क्या मुक्त करता है, छियानवे पांच सौ कुलाम जो विद्युत की बात हो रही है जो सी यू एस ओ फोर के विलयन से पूछे मुक्त करता है, लेकिन क्या मुक्त करता है, तो आपका इकतीस पॉइंट जो है सेवन सिक्स ग्राम तांबा मुक्त करता है। ऑप्शन क्या होगा बीस का करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स पूछा जाए क्या द्रवित सोडियम क्लोराइड के जो है वैद्युत अपघटन से जो है कैथोड पर पूछा है मुक्त होता है, बताओ जो है कैथोड पर क्या मुक्त होता है। लगातार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, एकदम बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बार बार एग्जाम में वीवीआई क्वेश्चन है, इसको एकदम नोट कर लीजिए सभी स्टूडेंट, ठीक है, सभी बच्चे एकदम नोट कर लीजिए, एकदम बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है। अब आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा ट्वेंटी सिक्स, वेरी गुड। जितने बच्चे सोडियम इसका चूज किए उनका बिल्कुल सही उत्तर आ रहा है, यानी द्रवित सोडियम क्लोराइड के जो है वैद्युत अपघटन से जो है कैथोड पर जो मुक्त होता है आपका क्या मुक्त होता है, सोडियम मुक्त होता है। ऑप्शन बी इसका क्या होगा 26 का सही जवाब है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन में सत्ताईस, सत्ताईस में प्रश्न देखिए आंसर लगो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। किसी अभिक्रिया का वेग जो है नामांकित प्रकार से व्यक्त होता है, किसके प्रकार व्यक्त होता है, वेग आपका यहाँ पर दिया गया है, तो अभिक्रिया की कोटि क्या होगी, यहाँ पर देखिए कोटि पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर दो है और बी पर कुछ नहीं, इसका मतलब यहाँ पर एक है, तो पावर कितना हो गया दो प्लस वन इन तीन, इसकी कोटि कितना निकल गया तीन, ऑप्शन बी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, फटाफट एक एक क्वेश्चन पढ़ लीजिए, एग्जाम में जाकर छाप देना है। यहाँ पर बात हो रही क्या, निम्न से कौन आपका लायोफिलिक पूछा कोलाइड है, लायोफिलिक पूछा जाए, कोलाइड पूछा जाए कौन है, जल्दी जल्दी जवाब दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर। और हाँ, व्हाट्सएप ग्रुप से जितने बच्चे नहीं जुड़े हैं, व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं वो सभी बच्चे के लिए लिंक दे देंगे, ठीक है, तो सभी बच्चे को जुड़ जाना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। देखिए पूछा जाए कौन आपका लायोफिलिक कोलाइड है, लायोफिलिक कोलाइड की बात हो रही है, ये आपका क्या है गोंद, गोंद आपका क्या है लायोफिलिक कोलाइड है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में ट्वेंटी पूछा जाए क्या जैव उत्प्रेरक होता है, जैव उत्प्रेरक कौन होता है, एक एंजाइम होगा, या एक आपका नाइट्रोजन नाइट्रोजन युक्त क्षार होगा, या एक अमीनो जो अम्ल होगा, या एक कार्बोहाइड्रेट होगा। चार ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है, तो जितने बच्चे एक एंजाइम चूज किए उनका बिल्कुल सही उत्तर आ रहा है। याद है जैव उत्प्रेरक जो होता है या क्या होता है, एक एंजाइम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिए, बहुत ही धांसू क्वेश्चन आ चुका है। आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में कौन सा आपका धातु जो है साधारण तापक्रम पे पूछा द्रव होता है, साधारण तापक्रम पे जो द्रव होता है वो आपका पारा होता है, मरकरी हो जाएगा। अच्छी तरह से याद रखना, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। यानी साधारण तापक्रम में पूछा जाए द्रव जो है कौन होता है, याद रखना मरकरी होता है, ठीक है। जितने बच्चे ऑप्शंस का क्या चूज किए, ऑप्शन बी इसका चूज किए, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हो। और जितने बच्चे सभी स्टूडेंट्स एक छोटा सा रिक्वेस्ट एकदम प्यार से है ना, हम चाहते हैं जितने बच्चे तक मेरा वॉइस पहुंचे एकदम प्यारा सा लाइक बटन दबा दीजिए। और न्यू स्टूडेंट देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन फटाफट प्रेस कर लीजिए, एकदम दिल की गहराइयों से एकदम लाइक जरूर करना है ईमानदारी से। जितने स्टूडेंट मेरा वॉइस सुन रहे हैं बाद में देखिए जब भी यह वीडियो दिखेगा जरूर प्यारा सा लाइक बटन जरूर दबाना है। देखिए बात हो रही क्या सल्फाइड अयस्क जो है इसका समाहरण किया जाता है, बताओ जो समाहरण किसके द्वारा किया जाता है, विद्युत विच्छेदन द्वारा या फेन उत्प्लावन विधि द्वारा या भर्जन द्वारा या इनमें से कोई नहीं। आपके पास चार ऑप्शन पर दिया जा रहा है और जितने बच्चे इसका फेन उत्प्लावन विधि चूज किए उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर दे रहे हो ऑप्शन नंबर बी। जब भी पूछा जाए सल्फाइड अयस्क का जो है समाहरण पूछा जाए किया जाता है किसके द्वारा, तो याद रखना फेन उत्प्लावन विधि द्वारा, ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन में पर थर्टी टू देखिए, अब आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। पूछा जा रहा है कि एक्सी एफ फोर जो है इसका आकार होता है, एक्सी एफ फोर की बात हो रही है, अब इसका पूछा जा रहा है आकार कैसा होता है, लगातार एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। अब आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है और जितने बच्चे ऑप्शंस का क्या चूज किए, स्क्वायर प्लेनर चूज किए, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हो, बी इसका राइट आंसर है। यानी एक्सी एफ फोर की बात हो, याद रखना एक्सी एफ फोर जो इसका आकार क्या होता है, स्क्वायर प्लेनर, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। अगले क्वेश्चन की बात की, क्वेश्चन में तैंतीस है, निम्नलिखित में पूछा जाए सबसे प्रबल लिविस अम्ल कौन है। सबसे प्रबल लिविस अम्ल की बात किया जाए तो ये आपका क्या है बी आई थ्री है, बी आई थ्री ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन में चौंतीस, चौंतीसवां प्रश्न है एच थ्री पी ओ फोर पूछा जा रहा है, H three P O four पूछा जा रहा है क्या है, ये आपका क्या है द्विभाषमिक अम्ल है। याद रखना एग्जाम में छपेगा ही छपेगा क्वेश्चन, जितने बच्चे एकदम ध्यान से समझ लीजिए। एच थ्री अगर बात किसकी हो रही, बात हो रही एच थ्री जो है पीओ फोर पूछा जा रहा है, ये आपका क्या द्विभाषमिक अम्ल है, ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन में पर पैंतीस, पैंतीस में प्रश्न पूछा जा रहा है क्या, निम्न में से पूछा जाए हरा थोथा कहते हैं, हरा थोथा किसको कहते हैं, है ना, हरा थोथा पूछा जाए कहते हैं, हरा थोथा कहते हैं F E S O four है ना, F E S O four dot आपको सेवन एच टू ओ को कहते हैं, सेवन एच टू, इसको कहते हैं हरा थोथा, जो कि आपको ऑप्शन ए में ही दिख रहा है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जितने छात्र ऑप्शन ए इसका चूज किए बिल्कुल करेक्ट आंसर दे रहे हो, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स पूछा जा रहा है क्या, किस ग्रुप के तत्वों को जो है संक्रमण तत्व कहा जाता है। तो संक्रमण तत्व पूछा जाए किस ग्रुप को कहा जाता है, पी ब्लॉक को तो बिल्कुल भी नहीं कहता, नहीं एस ब्लॉक नहीं, और डी ब्लॉक याद रखना, डी ब्लॉक बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और एग्जाम में जो है ना बार बार प्रश्न पूछा जाता है, तो अच्छी तरह से याद रखना, जब भी पूछा जाए किस ग्रुप के तत्वों को संक्रमण तत्व कहा जाता है, तो याद रखना डी ब्लॉक के तत्व को संक्रमण तत्व कहा जाता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं सैंतीसवां प्रश्न। सैंतीसवां प्रश्न पूछा जा रहा है क्या, निम्नलिखित में कौन सी धातु प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती है। प्रकृति में हम बार बार बताया हूं, प्रकृति के मुक्त अवस्था, प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती है आपका सोना, है ना, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर अड़तीस पूछा जा रहा है क्या, के फोर जो है सी एन सिक्स पूछा जा रहा है, ये पूछा जा रहा है क्या है बताओ जरा, ये आपका जटिल लवण है, कॉम्प्लेक्स साल्ट हो जाएगा, ऑप्शन क्या होगा बी इसका बिल्कुल सही जवाब है। के फोर जो है F F E C N six क्या है आपको याद रखना जटिल लवण है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें उनचालीस प्रश्न है, एथेन में कार्बन का संकरण क्या होता है। एथेन की बात हो रही है, इसमें कार्बन का संकरण है, एथेन में कार्बन का संकरण जो होता है ये आपका क्या होता है एस पी थ्री होता है, जो कि ऑप्शन क्या होगा ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब है एस पी थ्री। अगले क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन नंबर चालीस, चालीस में प्रश्न पूछा जा रहा है क्या, एल्कीन जो है, एल्कीन का सामान्य सूत्र क्या होगा। एल्कीन की बात हो रही है, इसका सामान्य सूत्र क्या होता है, इसका सामान्य सूत्र होता है C N H two N, इसका सामान्य सूत्र होता है, जो कि ऑप्शन क्या होगा ऑप्शन ए इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फोर्टी वन। फोर्टी वन नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है क्या, एल्किल हाइलाइड को जो है पूछा जा रहा है क्या अल्कोहल में बदला जाता है। एल्किल हाइलाइड को जो है अल्कोहल में बदला जाता है, लेकिन किसके द्वारा बदला जाता है, यह बदला जाता है विस्थापन अभिक्रिया द्वारा। याद रखना ऑप्शन क्या होगा बीस क्वेश्चन का बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि है ना एल्किल हाइलाइड जो है ना इसको अल्कोहल में बदला जाता है, लेकिन किसके द्वारा, याद रखना विस्थापन अभिक्रिया, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, देखिए एकदम जबरदस्त धांसू क्वेश्चन है, ग्लिसरॉल पूछा जरा है एक, अब बताओ जरा बोलोगे इसे ग्लिसरॉल की बात हो रही है, अब पूछा जरा यह एक क्या है बताइए जरा, यह जो है यह आपका क्या है, यह आपका ट्राइहाइड्रिक जो अल्कोहल है। याद रखना एग्जाम में बार बार प्रश्न पूछा जाता है। ऑप्शन क्या होगा ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही उत्तर है। याद रखना ग्लिसरॉल जो है यह आपका क्या है ट्राइहाइड्रिक अल्कोहल है। ओके चलिए बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हो, बयालीस का डी, वेरी गुड, सबका डी आ रहा है, वेरी बहुत सुंदर। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए तैतालीस है, कैल्शियम जो है कैल्शियम फॉर्मेट का जो है पूछा शुष्क जो है स्रावन होता है, शुष्क स्रावन पूछा जाए किसके द्वारा होता है बताओ जरा, इसका जो स्रावन होता है ना ये आपका एच सी एच ओ के द्वारा होता है, जो कि ऑप्शन ए में दिख रहा है, जो कि बिल्कुल सही उत्तर है। कैल्शियम फॉर्मेट का शुष्क स्रावन पूछा होता है, लेकिन किसके द्वारा, एच सी एच ओ के द्वारा, ऑप्शन ए इसका क्या होगा बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, चौवालीस में प्रश्न आपके स्क्रीन पे आ चुका है। कार्बो जो है पूछा कार्बोनिल ग्रुप में कार्बन परमाणु होता है, कार्बन परमाणु पूछा जरा क्या होता है बताओ जरा, कार्बन परमाणु जो है एस पी टू जो है क्या होगा हाइब्रिडाइज हो जाएगा, तो ऑप्शन क्या होगा बी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन पैंतालीस एकदम धांसू क्वेश्चन आ चुका एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है।
मेथाइल अमीन को जो है बनाया जा सकता है, मेथाइल अमीन की बात हो रही है, इसको बनाया जा सकता है, लेकिन लेकिन किसके द्वारा बनाया जा सकता है यह प्रश्न पूछा जा रहा है। यह बनाया जा सकता है हॉफमैन्स जो है, हॉफमैन्स है ना, ब्रोमाइड अभिक्रिया द्वारा बनाया जा सकता है। तो ऑप्शन क्या होगा, बीस का करेक्ट आंसर है। ओके, अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन में 46, 46 नंबर प्रश्न है, एंजाइम क्या है, व्हाट is enzyme की बात हो रही है। हमने आपको बार बार क्लास में हमने आपको बताया एंजाइम जो है ये आपका क्या, ये आपका प्रोटीन है, जो कि ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही जवाब है, प्रोटीन है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में देखिए सैंतालीस नंबर प्रश्न है, प्रश्न पूछा जाए निम्न से कौन सा जो है रेशा पॉलीएमाइड का बना होता है, कौन सा रेशा पॉलीएमाइड का बना होता है, तो याद रखना नाइलॉन जो है, नाइलॉन आपका किसका बना होता है, पॉलीएमाइड का बना होता है। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन 48 नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सी दवा बुखार को कम करता है, बुखार को जो कम करता है एंटीबायोटिक जो दवा है ये आपका क्या करता है, बुखार को कम करता है। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही जवाब है, एंटीबायोटिक दवा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन 49, 49 नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। बिना किसी लत और परिष्करण से पूछा, परिष्करण के निम्न में से कौन आपका दर्दनाशक के रूप में प्रयोग किया जा सकता है, दर्दनाशक के रूप में प्रयोग किया क्या, किया जा सकता है, किसका किया जा सकता है बताओ जरा। 49, 49 का सही जवाब क्या होगा बताइए जरा। 49, 49, वेरी गुड। जो जो बच्चे इसका क्या चूज करो, एन जो है एसिटिल है ना, पैरा जो है एमिनोफिनॉल हो जाएगा। तो ऑप्शन क्या हुआ, बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जितने बच्चे ऑप्शन इसका बी दे रहे उनका बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं 50। फटाफट एकदम बहुत कम समय में आपको ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन प्रोवाइड कर देता हूं ताकि एग्जाम में जाकर क्वेश्चन का छक्का छुड़ाना है। शॉटकी दोष के पूछा जाए, शॉटकी दोष जो है इसके कारण ठोस का घनत्व क्या होता है, तो शॉटकी दोष के कारण ठोस का जो घनत्व होता है ना ये आपका घट जाता है। आंसर याद रखना ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब है, डिक्रीज होगा। ठीक है, तो याद रखना शॉटकी दोष के कारण ठोस का घनत्व क्या होता है, घट जाता है। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं क्वेश्चन में 51, 51 नंबर प्रश्न पूछा जाए क्या टिंडल प्रभाव की बात हो रही है, यह आपका प्रदर्शित होता है। टिंडल प्रभाव किसके द्वारा प्रदर्शित होता है, यह आपका वास्तविक घोल द्वारा प्रदर्शित होता है ना। तो ऑप्शन क्या होगा, by real solution is right answer for this question होगा ऑप्शन नंबर ए। जितने बच्चे ऑप्शन ए इसका चूज के बिल्कुल सही जवाब दे रहे हो, यानी टिंडल प्रभाव प्रदर्शित होता है किसके द्वारा, वास्तविक घोल द्वारा। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगले क्वेश्चन की बात करें 52 नंबर प्रश्न देखिए, यहां पर बात हो रही क्या, लोहे जो है, लोहे में पूछा जा रहा है क्या, लोहे के जो धातु में प्रयुक्त जो है वात्य भट्टी का जो अधिकतम जो है तापक्रम होता है, लेकिन कितना सेल्सियस तापक्रम होता है यह प्रश्न पूछा जा रहा है। इसका तापक्रम याद रखना 1300 सेल्सियस होता है। कितना होता है, 1300 सेल्सियस। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब है। जब भी पूछा जाए लोहे की धातु में जो है प्रयुक्त जो है वात्य भट्टी का जो अधिकतम तापक्रम कितना होता है, तो याद रखना 1300 सेल्सियस होता है। बार बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तिरपन नंबर प्रश्न पूछा जाए क्या, कास्ट जो है ब्लैक स्पिरिट की बात हो रही है, कॉल डैश की बात हो रही है, है ना। ब्लैक स्पिरिट पूछा जाए कहलाती है, ये पूछा जाए क्या कहलाती है बताओ जरा। यह आपका कहलाती है आ, कौन कहलाती है, सी एच थ्री ओ एच कहलाती है, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 54। 54 नंबर प्रश्न है, फलों की शर्करा जो है क्या कहलाती है। फलों की जो शर्करा होती है यह पूछा जाए क्या कहलाती है, यह आपका फ्रक्टोज कहलाती है। क्या कहलाती है, कौन कहलाती है, बोलोगे फ्रक्टोज आपका क्या कहलाती है, फलों की शर्करा। ऑप्शन क्या होगा, फ्रूट शुगर is called क्या होगा, फ्रक्टोज हो जाएगा, तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। चलिए बहुत बढ़िया आप लोगों का जवाब आ रहा है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन पचपन। अब आंसर लोगों इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। ईबो प्रो आ, प्रो जो है फेन क्या है, ईबो जो है पूछा जाए प्रोफेन पूछा जाए क्या है बताओ जरा। ईबो जो है, ईबो पूछा जाए प्रोफेन है ना, what is ibuprofen. आपके पास चार ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है। ये क्या है, ये आपका पीरा हरी है। क्या है, पीरा हरी। जितने बच्चे आंसर क्या ऑप्शन बी होगा, नन ऑफ this तो कैसे होगा, बी हो जाएगा। क्या होगा, बी। जितने बच्चे बीस का चूज के सही जवाब दे रहे हो। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं 56। रावा कितने प्रकार, बहुत बार हम आपको बता how many types of crystal are found की बात हो, रावा चार प्रकार के होते हैं, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ऑप्शन क्या होगा 56 का सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए संतावन नंबर प्रश्न देखिए, यहाँ पर बात हो रही क्या एच टू ओ यानी बर्फ में पूछा जाए क्या किस प्रकार के जो है अपबंध पाए जाते हैं, बताओ जो किस प्रकार के अपबंध जो है पाए जाते हैं। Which of the following जो है, which of the following bond is found in जो है एच टू ओ यानी आइस की बात हो रही है, एच टू ओ आइस में जो है ना इसमें किस प्रकार के अपबंध पाए जाते हैं। चार ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है, है ना। अब आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। जितने बच्चे इसका ऑप्शन क्या चूज किया, हाइड्रोजन बॉन्ड इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर दे रहे हो ऑप्शन नंबर ए। यानी जब भी पूछा जाए कि बर्फ में किस प्रकार का अपबंध जो है पाए जाते हैं तो याद रखना हाइड्रोजन बॉन्ड। ओके चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 58। 58 नंबर प्रश्न पूछा जाए क्या एक फैराडे जो है विद्युत कितने कुलाम के बराबर होता है। एक फैराडे जो होता है ना यह विद्युत कितने कुलाम के बराबर होता है, तो ये आपका छियानवे पाँच सौ कुलाम के बराबर होता है, तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन उनसठ पूछा जाए क्या प्रतिरोध के प्रतिलोम को क्या कहते हैं। प्रतिरोध के प्रतिलोम को क्या कहते हैं, चालकता कहते हैं, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए साठ नंबर प्रश्न, अब आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। प्रबल जो है वैद्युत अपघटय में जो है लेमडा एम का मान क्या होता है। लेमडा एम जो इसका मान होता है तनु करने पर यह आपका घटता है, यही इसका मान है, ऑप्शन बी। इकसठ नंबर प्रश्न क्या है, रासायनिक अधिशोषण क्या होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रासायनिक अधिशोषण की बात हो रही है और रासायनिक अधिशोषण जो होता है ये आपका क्या होता है, अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया होता है, तो ऑप्शन क्या होगा, ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए बासठ नंबर प्रश्न पूछा जाए क्या लोहे का मुख्य अयस्क क्या है। लोहे की बात हो रही है, अब इसका मुख्य अयस्क क्या है, लोहे का मुख्य अयस्क जो होता है हेमेटाइट होता है। क्या होता है, हेमेटाइट। ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अच्छी तरह से याद रखना, लोहे का मुख्य अयस्क क्या होता है, हेमेटाइट होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरसठ एकदम धांसू क्वेश्चन आ चुका है। पूछा जाए किस प्रकार के अयस्क का जो है सांद्रण इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो है पृथक्करण विधि द्वारा किया जाता है। किसका किया जाता है बताओ जरा सांद्रण। चार ऑप्शन आपके पास दिया जा रहा है, तो जितने बच्चे ऑप्शन का क्या चुंबकीय कण चूज के उनका बिल्कुल सही जवाब आ रहा है, यानी तिरसठ का क्या होगा, ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। ठीक है, याद रखना जब भी पूछा जाए किस प्रकार के अयस्क जो है ना, किस प्रकार के अयस्क का सांद्रण जो इलेक्ट्रो जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रतिकरण विधि द्वारा किया जाता है, याद चुंबकीय कण का, ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। चलिए चौसठ नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका, आंसर इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? कॉपर माटे में पूछा जा रहा होता है, कॉपर माटे में क्या होता है? तो इसमें होता है आपका सी यू एस टू और एफ ई एस होता है, तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर पैंसठ देखिए, आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर, एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है, बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखो आबत जो है आप देखिए प्रश्न देखिए, आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। आवर्त सारणी के जो है पूछा जाए ग्रुप पंद्रह में नाइट्रोजन के अतिरिक्त कौन सा तत्व रहता है? नाइट्रोजन के अतिरिक्त आपका जो है फास्फोरस तत्व रहता है, याद रखना ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात की, क्वेश्चन में छियासठ, छियासठ में प्रश्न है क्या डी ब्लॉक के तत्वों को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? तो डी ब्लॉक की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है? बात हो रही क्या डी ब्लॉक की बात हो रही है, तो डी ब्लॉक के तत्वों को दूसरे किस नाम से पूछा जा रहा है जाना जाता है? दूसरे किस नाम से जाना जाता है? संक्रमण तत्व के नाम से जाना जाता है ना। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में यहाँ पर देखिए सड़सठ पूछा जाए क्या जिंक है, जिंक क्या है बताओ जरा। ब्लू से जिंक जो है ये तो संक्रमण तत्व है, है ना, ट्रांजिशन क्या होगा एलिमेंट हो जाएगा, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए अड़सठ में प्रश्न है एम एन थ्री प्लस जो है पूछा जाए एक ऑक्सीकारक है, लेकिन यह पूछा जाए ऑक्सीकारक किसका है, यह ऑक्सीकारक है खाली डी कक्ष के जो है कारण ये आपका ऑक्सीकारक है, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। उनहत्तर नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है क्या के टू जेड एन जो है ओ एच फोर का जो है आईयूपीएसी नाम पूछा जाए क्या है, इसका आईयूपीएसी नाम है पोटासियम टेट्राहाइड्रोक्सी जो है जिंकेट नाम है, तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं सत्तर, और आज का आखिरी प्रश्न देखिए एकदम जबरदस्त। आज का सेशन कैसा लगा आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट भी करना, और न्यू स्टूडेंट है सबसे पहले आपको क्या करना है सब्सक्राइब बटन में एकदम है ना एग्जाम का जोश और जुनून एकदम सब्सक्राइब कीजिए फटाफट, और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको क्लास का नोटिफिकेशन मिले, आपको क्लास खोजना ना पड़े और एग्जाम की दो हज़ार तेईस परीक्षा की एकदम धांसू और जबरदस्त तरीके से तैयारी आप लोग कर सको, ठीक है ना। तो जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और व्हाट्सएप टेलीग्राम में जरूर ज्वाइन होना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। चलिए आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का, और हाँ अभी सभी स्टूडेंट को टेस्ट भी लगवाएंगे और तो सभी बच्चे के जरूर ध्यान से बने रहना है। अब आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। प्रश्न आपके स्क्रीन पे आ चुका है, फटाफट आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी जवाब दीजिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। प्रश्न पूछा जाए क्या क्लोरोफॉर्म जो है, पूछा जाए क्या क्लोरोफॉर्म की बात हो रही है, क्लोरोफॉर्म जो है इसमें पूछा जाए क्या प्रश्न समझिए, क्लोरोफॉर्म में जो पूछा जाए क्या ऑक्सीजन से जो प्रकाश की उपस्थिति में अभिक्रिया करके क्या देता है। देखिए क्लोरोफॉर्म जो है ना, क्लोरोफॉर्म की बात हो रही है, अगर क्लोरोफॉर्म जो है ऑक्सीजन से, ऑक्सीजन से अगर पूछा जाए प्रकाश की उपस्थिति में अभिक्रिया कर क्या देता है, तो याद रखना आपका फॉस्जीन देता है। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करना, कमेंट जरूर करना आज का सेशन आपको कैसा लगा। ओके।
अब आएगा मजा, ठीक है। अब तो अभी तो मजा अभी बाकी है मेरे धुरंधर स्टूडेंट, अब तो आपका परीक्षा लिया जाएगा ना। आप लोग समझ लीजिए 3 फरवरी का परीक्षा शुरू होने वाला है, तो सभी स्टूडेंट अपना एकदम तैयार हो जाइए टेस्ट लगाने के लिए। अभी आपको क्या करना है, सभी स्टूडेंट को टॉपर बनना है। देखते हैं कौन कौन बच्चा टॉपर बनते हैं। अभी के अभी सभी स्टूडेंट आना है गूगल में एंड आपको सर्च कर लेना Education Galaxy. सबसे पहले जितने स्टूडेंट मेरे इस वीडियो को वॉइस सुन रहे सभी स्टूडेंट को टेस्ट लगाना है। एक भी स्टूडेंट ऐसे नहीं होना चाहिए जो टेस्ट में नहीं लगाना है। सब जब तक टेस्ट नहीं लगाओगे तब तक एग्जाम में भौकाल नहीं मचा पाओगे, है ना। टेस्ट ही आपका रिजल्ट बनाएगा, ये याद रखना। तो इसके लिए आपको गूगल में अभी आना है, आपको 5-10 मिनट टाइम देंगे, 10 मिनट आपके पास टाइम रहेगा टेस्ट लगाने के लिए। आपको Education Galaxy लिखना है, जैसे Education Galaxy लिखोगे सबसे ऊपर आपको वेबसाइट दिख जाएगा, यहां पे आपको क्लिक कर लेना है। आप जैसे क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा एंड आपको सिंपली क्या करना है, यहां पर देखिए लेटेस्ट अपडेट्स दिख रहा है, लेटेस्ट अपडेट्स दिख रहा है ना, यहां पे आपको सिंपली क्लिक कर लेना है। अब जैसे क्लिक करोगे आपके सामने देखिए थोड़ा इस तरह का आपका पेज लोडिंग लेगा, तो थोड़ा सा आपको इंतजार करना है। ये देखिए आपको गाना सुने, थोड़ा सा इंतजार का इंतजार किया कीजिए ना, थोड़ा सा हमने मजा लीजिए, कोई इंतजार क्या कीजिए ना। उसके बाद फर्स्ट थंबनेल थोड़ा सा लोड लेगा। आप लोग यहाँ पर देखिए एडमिट कार्ड रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन है, आपको इस वाले थंबनेल में क्लिक करना है। फर्स्ट थंबनेल में आपको सिंपली क्लिक कर लेना है। ओके, अब देखिए एग्जाम में तो भौकाल मचेगा ही मचेगा, अभी आपको टेस्ट में भी भौकाल मचाना है। अब जैसे इस पेज को थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है, इस पेज को लोड लेने देना है। अब जैसे ही यह पेज आपका लोड ले लेगा, आपको यहाँ पर देखिए सारी जानकारी यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। इस तरह आप लोग देख लीजिए एंड उसके बाद आपको सारा information admit card regarding full information पढ़ सकते हो। एंड उसके बाद टेस्ट लगाना है जरूरी, क्योंकि एग्जाम में गर्दा मचाना है आप सभी छात्र को। इसके लिए आपको क्या करना है, नीचे की ओर आना और यहां पर आप लोग देख लीजिए स्टार्ट का बटन दिख जाएगा, स्टार्ट पे आपको क्लिक कर लेना है। ओके, तो देखिए स्टार्ट पर क्लिक कर रहे हैं, थोड़ा सा नेटवर्क पे आपका निर्भर है, तो थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है। जैसा आपका नेटवर्क स्पीड रहेगा उस तरह ये आपका वर्क करेगा, तो थोड़ा सा आप लोगों को वेट कर लेना, लेकिन सभी को यहीं से थोड़ा सा कुछ सेकेंड आपका नेटवर्क लोड लेने देते हैं ना, तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं यहाँ पर। और सभी स्टूडेंट को भी आकर टेस्ट लगाना। चलिए आपका लोड हो चुका है, तो आप लोग देखिए स्टार्ट पे क्लिक करना, 35 क्वेश्चन है। अब देखो इस्पात को लाल तपकर धीरे धीरे ठंडा करने की विधि को क्या कहते हैं, इस विधि को क्या कहते हैं, इस विधि को एनलिंग विधि कहते हैं। हम आपको क्लास में क्वेश्चन का एंजाइम क्या है, अभी जस्ट हमने आपको क्लास में बताया प्रोटीन है। इस प्रकार के जितने क्वेश्चन है 35 के 35 क्वेश्चन का भी अभी के अभी आपको टेस्ट लगाना। जितने स्टूडेंट है सभी के सभी स्टूडेंट आइए, 10 मिनट आपके पास टाइम है। अगर आप लोग 100% अगर स्कोर कर लेते हो तो समझ लीजिए 2023 परीक्षा की है ना, 2023 परीक्षा की एकदम धांसू जबरदस्त तैयारी है और आपके पास सिर्फ और सिर्फ 5 से 10 मिनट टाइम है। और सभी स्टूडेंट जल्दी जल्दी टेस्ट लगा लीजिए, हम सबका नाम भी लेने वाले, कौन स्टूडेंट कितना आप लोग स्कोर।